गाइस अभी आप यहाँ पर जो है paytm एप्लीकेशंस में आ चुके हो और आज की वीडियो में मैं आपको यहाँ पर जो है paytm एप्लीकेशंस में atm card, debit card या अगर आप क्रेडिट कार्ड भी ऐड करना चाहते हैं तो किस तरह से ऐड करोगे उसके बारे में कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशंस ओपन कर लेनी है, डाउनलोड नहीं कर रखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। अभी सबसे पहले आपको करना ये है, न्यू वर्जन में बताऊंगा गाइस, लेटेस्ट वर्जन है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। तो भी आपको अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। प्रोसेस आप देखिए, प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पर जैसे ही क्लिक करोगे अभी जस्ट आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल आप करोगे गाइस तो आपको कुछ ऑप्शंस मिल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर help and support, UPI and payment setting. तो गाइस आपको यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग पर ही क्लिक करना है। तो हम यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग पर क्लिक करेंगे। अभी रिफ्रेश होगा, कुछ टाइम वेट करना है। यहाँ पर आपको आपकी यूपीआई आईडी और यूपीआई नंबर, आपका क्यूआर कोड, अगर बैंक ऐड करना चाहते हो तो बैंक ऐड पर क्लिक कर सकते हो, आपकी बैंक वगैरह देखने को मिल जाएंगी अगर पहले से ऐड है तो। अभी आपको यहाँ पर भी गाइस थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। अभी आप देखोगे इसकी यूपीआई सेटिंग में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं यहाँ पर, जो ईजिली आपको देखने को मिल रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है, तो आपको थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करना है। और अभी आप देखोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा कि other setting powered by paytm। इसमें एक ऑप्शन आपको मिलता है कि सेव्ड कार्ड, उसके साथ में paytm असिस्ट। तो इसमें आपको क्या करना है कि सेव्ड कार्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, इस वाले ऑप्शन पर। तो हम सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसमें जो है गाइस अपने कार्ड के डिटेल्स को देखेंगे। अभी देखोगे तो गाइस हमारा जो यहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया का जो कार्ड है, डेबिट कार्ड आप देख सकते हो, तो वो यहाँ पर ऑलरेडी ऐड है इसमें। अभी मैं क्या करूँगा कि इसको चेंज करूँगा, मतलब एक मेरा ऐड है, चेंज नहीं करूँगा मैं गाइस, दो डेबिट कार्ड इसमें ऐड करके आपको दिखा दूंगा। जैसे कि फर्स्ट कार्ड हमारा सेव्ड है, अभी दूसरा कार्ड मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। इसमें अगर आपको कुछ प्रॉब्लम भी हो रही है तो स्टेप्स आप समझिए, उसके बाद में जो स्टेप मैं करता हूँ सेम प्रोसेस आप कीजिए और अपना जो कार्ड है वो ऐड कर लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है कि ऐड न्यू कार्ड, तो हम सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे अभी यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शन हमको बता रहा है कि जो दो रुपये का चार्ज है गाइस वो आपके डेबिट कार्ड को वेरीफाई करने में लगेगा। तो दो रुपये आपके डेबिट कार्ड से डेबिट किए जाएंगे, साथ में ये वापस से रिवर्स भी कर दिए जाएंगे, आपके डेबिट कार्ड में भेज दिए जाएंगे। ये सिर्फ कंफर्मेशन के लिए दो रुपये काटे जाएंगे गाइस। तो आपको क्या करना है, प्रोसेड पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर प्रोसेड करेंगे, प्रोसेड करेंगे गाइस तो अभी आपको कुछ ऑप्शंस मिल रहे हैं, लाइक इसमें आपको अपने कुछ डिटेल्स फिल करनी है। इसमें आपको अपने कार्ड के नंबर फिल करने हैं, आपको एक्सपायरी और वैलिडिटी फिल करनी है और सी वी we fill करने हैं। उसके बाद में पे सिक्योरली दो रुपये पर आपको क्लिक करना है और आपकी जो पेमेंट है उसमें आपको ओ टी पी वगैरह की प्रोसेस होगी, वो मैं आपको आगे दिखा रहा हूँ गाइस। अभी देखो गाइस कि थोड़े टाइम प्रोसेसिंग लिया, उसके बाद में अभी दो रुपये को कंफर्म करने के लिए, जो दो रुपये के पेमेंट है गाइस उसको कंफर्म करने के लिए वन टाइम पासवर्ड भेजा गया है आपके मोबाइल नंबर पर। तो जो ओ टी पी है वो आपको एंटर करना है और पेमेंट करना है गाइस।
ओटीपी मैं यहाँ से एंटर करूँगा और फिर गाइस हम यहाँ पर पेमेंट की प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे। जैसे कि अभी आप देखोगे कि हम यहाँ पर ओटीपी फिल कर रहे हैं और फिर मैं मेक पेमेंट पर क्लिक करूँगा। प्रोसेसिंग ले रहा है हमारे सामने, बस हमें बैक बटन को प्रेस नहीं करना है गाइस। अभी देखोगे तो सेविंग कार्ड हो रहा है, कुछ ही टाइम वेट करना है। ऊपर आप देख सकते हो मैसेज आ चुका है कि जो आपका कार्ड है वो सक्सेसफुली सेव्ड हो चुका है। गाइस हमें तो फिलहाल कुछ भी प्रॉब्लम इसमें देखने को नहीं मिली है। गाइस आप जो है यहाँ पर ओटीपी को फिल करते टाइम थोड़ा ध्यान रखिए, ओटीपी अगर रॉन्ग फिल हो जाता है तो हमारा ट्रांजेक्शन फेल्ड हो जाता है। तो आपको क्या करना है कि ओटीपी को फिल करते टाइम आपको थोड़ी सी गाइस सावधानी बरतनी है बस। उसके साथ में आपको जो atm card के नंबर है उसको दोबारा से चेक करना है कि जो atm card के नंबर है वो गलती से कुछ गलत फिल तो नहीं हो गए, बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आपका जो आप देख सकते हो गाइस कि मैंने अभी हमारा जो एसबीआई का डेबिट कार्ड है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वो यहाँ पर ऐड किया और सक्सेसफुली ऐड हो गया। हमें इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। अभी गाइस हम ट्रांजेक्शन करेंगे तो हम जो यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ गाइस कि आप जो यहाँ पर सीख गए होंगे कि किस तरह से हम जो है अपने paytm एप्लीकेशंस में डेबिट कार्ड को ऐड कर सकते हैं।
और अगर गाइस आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस नीचे आपको रेड बटन दिख रहा होगा तो उस पर आपको सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना है ताकि जब भी हमारी न्यू वीडियो आएगा तो आप उसको मिस ना कर पाओ, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी ही टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो आती रहती है।